गाउं में नहीं हो रहा विकास ग्रामडों ने प्रधान के खिलाब जताया आक्रोश नमश्कार रवटी राय में आपके साथ महसिम रंकॉर कड़ा विकास खंड के ग्राम पंचायत हिसामपुर पर सखी गाउं में विकास बद से बत्तर हो गया है इससे गाउं के ग्रामडों में आक्रोश व्याप्त है ग्रामडों ने बताया कि पांच वश पतनी प्रधान रही तो वर्तमान में पती शिप रताव सिंग पतेल प्रधान है फिर भी गाउं का विकास नहीं हो रहा ग्रामणों ने बताया कि कच्चे मार्ग से लोगों को पूजा इस्थलकाली माता के मंदिर जाना पड़ता है जहां पर जल भरे कीचर युक्त मार्ग से मा के मंदिर में जाने से लोग कतराते हैं लेकिन ग्रामप्रधान आज तक इस मार्ग को ठीक कराने में अंदेखी कर रह है इस बात को लेकर ग्रामडों में काफी आक्रोश व्याप्त हैं यह बताईए क्या मामला है और इस गाहों की विकास क्या क्या हाल है सर हम भी काफी दिन से यहां पर देख रहे हैं कि इसी तरह के प्राबलम होती चली आ रही यहां पर कचड़ा पट्टी खतम नहीं हो रहा है काफी प्रधान आया और चले गए लेकिन इसके विसे में किसी ने आज तक द्रश्टी इस पर नहीं डाली है और काफी दिक्कतों का स अधी जुब है साथा करने के लिए अधी जाज किया अभी तक कोई कारवाइब कर लिए यह बताई वह समस्याव हमारे गांव कि हमारा गांव पिछले 15 सालों से इसी तरीके से ब्रहष्ट और कचड़े में पड़ा हम लोग रोज यहीं नरग कचड़ के आते जाते साधी विया होता है तो भी इसी नरक में पढ़ें साल हो गया जो वर्तमान प्रधान है ऻुव कि पत्नी प्रधान थी उन्होंने भी एक रास्ता नहीं बनवाया वर्तमान फिर वही है जो यसी रास्ते को कोई ध्यान नहीं देना चाहता आगा यहां से आप जाएंगे सो मीटर पर तो हमारी कुल देवी हैं जो गाओं की उनके बिना हमारा कोई काम नहीं चलता वहां पर आप देखेंगे तो पूरी तरह से नरख ही नरख है और कहीं कोई एक बार तो वीडियो साहब अरे जिला से डियम साहब आये थे उन्होंने आदेश किया कि इस रास्ते का ज लगता है जो वर्तमान में टरहा पर मजराज में पधान है और पूरा पर सकी हिसामपोर पर सकी ग्राम लगता है हमारा बलाक कौन सा पड़ता है कड़ा बलाक लगता है आपका नाम सुसील कुमार पांडे यूफ्त लाइब के लिए मनिशिल लाल की रिपोर्ट